हेलो एप्रिवन वेल्कम बैक टू होम ट्यूटर आज हम करने वाले हैं क्लास 6 के संस्कृत विशय के चैप्टर 8 का अभ्यासकार्य और इस चैप्टर को हमने पहले पढ़ लिया है उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो पहले आप उसे देख लें और फिर उसके ब श्लोकान सास्वरम गायत जितने भी स्लोक पाठ में हैं उनको स्वर के साथ गाने का अभ्यास करना है फिर यहां पर है श्लोकान शान योजियत यहां पर दो खंड दिये गए खंड का और खंड खा जिसमें की श्लोक है और इसका आधा अंच दूसरे वाले खंड में दिया तो यहाँ पर क्या करना है मिलान करना है शलोक के सही खंड का जैसे कि पहला यहाँ पर है तस्मात प्रियम ही वक्तव्यम तो इसके आगे की लाइन क्या हो जाएगी यहाँ पर देखेंगे यहाँ होगा वचने का दरिद्रता तस्मात प्रियम ही वक्तव्यम वचने का दरिद् इसलिए प्रिये ही बोलना चाहिए बोलने में कैसी दरिद्रता अगला है गच्छन पिपीलिको याती यहां पर हो जाएगा योजना नाम शतन्यापी इसे मिला देंगे तो ये लाइन पूरी हो जाएगी गच्छन पिपीलिको याती योजना नाम शतन्यापी फिर है प्रिये वाग के प्रदानेन यहां पर हो जाएगा सर्वे तुशियन्ति जन्त वहा प्रिये वाग के बोलने से सभी लोग प्रसन्न होते हैं प्रिये वाग के प्रदानेन सर्वे तुशियन्ति जन्त वहा फिर है क किम भवेत तेन पाठेन याँ पर हो जाएगा जीवने योना सार्थका इसे मिला देंगे ये पूर्ड हो जाएगा किम भवेत तेन पाठेन जीवने योना सार्थका उस पाठ का क्यालाब जो जीवन में सार्थक ना हो काकह क्रिश्णह यहां पर हो जाएगा को भेद पिक काक्यो हो कौवभि काला और कोयल भी काली दोनों में क्या भेद है तो यह इस तरीके से यहां पर इसको मिलान करके पूरा करना है अगला प्रशन है प्रशना नाम उत्तराणी लिखत यहाँ पर हमें कुछ प्रश्ण दिये गए हैं इनके उत्तर लिखने हैं तो यहाँ पर पहला प्रश्ण है सर्वे जन्तवाह केन तुशे अंती सभी लोग कैसे प्रसन होते हैं या कैसे संतुष्ट होते हैं तो इसका उत्तर हो जाएगा सर्वे जन्तवा, प्रिये वाक्य प्रदानेन, तुशे अंती, अगला प्रश्ण है पिक काक योह भेदाह, कदा, भवती, पिक यानिकी कोयल, काक यानिकी कवा, कोयल और कवा का भेद कब होता है या कैसे पता चलता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा पिक काक योह भेदाह, वसंत समय भवती, कोयल और कवे का भेद वसंत समय में होता है अगला प्रश्ण है कह गच्छन, योजना नाम, शतन्यापि याती, तो इसका उत्तर हो जाएगा पिपीलिका, गच्छन, योजना नाम, शतन्यापि याती वक्तव्यम हमें कैसा बोलना चाहिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा, अस्माभी प्रियम वक्तव्यम हमें प्रिये बोलना चाहिए. प्रश्न नंबर चार है उचित कथना नाम समक्षम आम अनुचित कथना नाम समक्षम न इतिलिखत या पर कह रहे हैं कि उचित कथन के आगे आम आमकार्थ होता है हाँ और अनुचित कथन यानि कि जो कथन गलत है उसके आगे न यानि कि नहीं लिखें तो पहला है काकाह शुनह ना भवती, कौवा काला नहीं होता है, तो ये कथन कैसा है, ये कथन अनुचित है, गलत है, क्योंकि कौवा तो काला होता है, यहां पर कह रहें कि कौवा काला नहीं होता है, तो ये कथन गलत है, इसलिए यहां पर हम लिख देंगे न, अगला है अस्माभी प्रियम वक हमें प्रिये बोलना चाहिए ये कथन सही है तो यहाँ पर हम लिखेंगे आम अगला है वसंत समय पिक काक यहो भेदा भवती वसंत समय में कोयल और कौवे का भेद होता है तो ये भी सही है यहाँ पर हम लिखेंगे आम वैन तेया पशुह अस्ती यहाँ पर कहरें गरुड क्या है पशुह है तो ये गलत है गरुड पक्षी है ये गलत कथन है इसलिए यहाँ पर हम लिखेंगे न अगला कथन है वचने दरिदरता ना करतव्या वचन में दरिदरता नहीं करनी चाहिए यह सही कथन है यहाँ पर हम लिखेंगे आम प्रशन नंबर पांच है मन्जु शाताह समान अर्थ कानी पदानी चित्वा लिखत यहाँ पर क्या करना है समान अर्थ वाले शब्द चुनकर के लिखने है यहाँ आमें विकल्प दिये गए हैं तो यहाँ जो शब्द है इनके समान अर्थ वाले शब्द यहाँ चुनकर लिखने है जैसे कि पहला यहाँ पर है वचने तो वचने का समानार्थी हो जाएगा कथने यहाँ पर लिख देंगे अगला है वैन तेया तो इसका समानार्थी शब्द हो जाएगा गरुडाह पुस्तके इसका समानार्थी हो जाएगा ग्रन्थे अगला है उद्ध्यमेन इसका समानार्थी हो जाएगा परिश्रमेड, फिर है पिकाह, पिकाह का हो जाएगा कोकिलाह, अगला प्रशन है विलोम पदान योजियत, यहाँ पर दो खंड है, खंड का और खंड खा, तो यहाँ पर जो शब्द लिखे हैं, इनका विलोम शब्द दूसरे खंड में लिखा है, यहाँ मिलान करना है, जैसे कि पहला है सार्थकाह, सार्थकाह का विलोम हो जाएगा, निरर्थकाह, इसे मिला देंगे, क्रिश्रुनाह, क्रिश्रुनाह का हो जाएगा, श्वैताह, अनुक्तम, अनुक्तम का हो जाएगा, उक्तम, गच्छती, गच्छती का हो जाएगा आगच्छती, जागरितस्य, जागरितस्य का विलोम हो जाएगा, सुबतस्य, इस तरीके से इसे मिलाएंगे, तो इस तरीके से यहाँ पर हमने पाठ आठ का अभ्यासकार पूर्ड कर लिया है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, तो प्लीज इसे लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें चैनल होम ट्यूटर को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केर और बाई बाई